Masala mushroom बनाने के लिए देखिए हमने सबसे पहले एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में हम दो टेबल चम्मच ऑयल ले लिया है। ऑयल को हम थोड़ा गर्म कर लेंगे देखिए, और गैस का फ्लेम जो है हम मीडियम रखेंगे। फिर उसमें हम तीन लौंग और एक इलायची डालेंगे देखिए, और उसे थोड़ा हम गरम कर लेंगे। और गरम होने के बाद थोड़ा राई और जीरा हम आधा टेबल चम्मच डालेंगे। और जीरा और राई चटकने के बाद देखिए हम यहाँ पे प्याज डालेंगे। एक कप हमने प्याज काट लिया है, देखिए राफली हमने चॉप किया है, हम वो डाल दिया है और उसे हम भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। देखिए प्याज को हम थोड़ा सुनहरे कलर करेंगे, यानी थोड़ा ब्राउन कलर करेंगे। थोड़ा ब्राउन कलर, हल्का ब्राउन कलर हो गया है। उसके बाद हम आधा टेबल चम्मच Ginger garlic paste डालेंगे। देखिए Ginger garlic डालने के बाद हम थोड़ा भून लेंगे। हम गैस का फ्लेम जो है मीडियम ही रखेंगे। फिर हम उसमें आधा छोटी चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी से क्या होता है, उसका फ्लेवर जो है और टेस्ट दोनों ही अच्छा आता है। फिर हम चीनी को मेल्ट होने तक भूनेंगे। फिर हम तीन हरी मिर्च लिया है, उसे हम काट लिया है, देखिए लंबाई करके वो हम डाल दिया है। फिर स्वाद अनुसार हम नमक ऐड करेंगे। फिर उसे हम थोड़ा भूनेंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पे एक टमाटर लिया है मीडियम साइज़ का, देखिए हमने लंबाई तक काट लिया है, उसे हम डाल दिया है और उसे भी हम प्याज के साथ भूनेंगे। पाँच मिनट के लिए हम भूनेंगे। जब हमारा टमाटर थोड़ा सॉफ्ट होने लगेगा तब हम ढक्कन लगाएंगे। देखिए सात मिनट तक पकाएंगे। देखिए सात मिनट के बाद हमारा जो टमाटर है वो आधा पक गया है, यानी कि थोड़ा सॉफ्ट हो गया है। फिर हम उसमें मटर ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे एक कप मटर लिया है, फ्रेश मटर, देखिए हमने डाल दिया है और मटर को भी हम भूनेंगे। हमने ये जो खाना है ये मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे, लो भी नहीं करेंगे और हाई भी नहीं करेंगे। देखिए फिर हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। हमने आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, इसलिए ताकि इसका कलर अच्छा है। फिर हमने आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है।
और आधा छोटी चम्मच हमने Jeera powder ऐड किया है और एक चौथाई छोटी चम्मच हमने काली मिर्च पाउडर भी ऐड किया है और एक चौथाई छोटी चम्मच हमने गरम Masala Powder ऐड किया है। फिर हम मसाला को भूनेंगे अच्छी तरह से। तब तक हमें भूनना है जब तक इसका स्मेल जो है अच्छी तरह से ना जाए। देखिए धीरे धीरे करके हमें भूनना है। फिर हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे ताकि अच्छे से हमारा जो मसाला है वो पूरी तरह से पक जाए। देखिए ग्रेवी जो है उसका कलर कितना बढ़िया आया है, इसीलिए हमने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डा-, डाला था ताकि उसका जो कलर है वो अच्छा आए। फिर हम Mushroom लिया है, देखिए यहाँ पे बाज़ार से, और उसे अच्छी तरह से साफ़ कर लिया और गर्म पानी से वॉश भी कर लिया और छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। फिर हम Mushroom को यहाँ पे मसाला के ऊपर डालेंगे, देखिए। और Mushroom डालने के बाद हमें गैस का फ्लेम जो है वो धीमी करना है और धीरे-धीरे हम Mushroom को मसाला के साथ मिक्स करेंगे। देखिए इस तरह से हमें मिक्स करना है। ये जो रेसिपी है आप रोटी, पराठा या नान किसी के, किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये बहुत हेल्दी है और स्वादिष्ट भी है। देखिए फिर हम आधा कप इसमें पानी डाल दिया, क्योंकि हमारा जो Mushroom है उसे हमें थोड़ा पकाना है, इसलिए हमें पानी डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया है। फिर हम उसके ऊपर देखिए ये आधा कप हमने हरा धनिया लिया है, वो डाल देंगे और फिर हम उसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए गैस का फ्लेम जो है वो धीमे पर ही है। हमें थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से मिक्स करना है। अब हम ढक्कन लगाएंगे। देखिए सात मिनट के लिए हम ढककर पकाएंगे। इसी टाइम गैस का फ्लेम जो है हम मीडियम कर देंगे। देखिए जो पानी हमने डाला था वो भी थोड़ा कम हो गया है और जो ग्रेवी है वो गाढ़ा हो गया है। इसी टाइप का हमें रखना है। देखिए ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, आप कभी भी इसे ट्राई कर सकते हैं। हमारा जो Masala Mushroom है वो रेडी हो गया है, हम इसे सर्व कर लेंगे। देखिए हम इसे सर्व कर लिया है। ये बहुत ही कम टाइम पे बनता है और बहुत ही अच्छा रेसिपी है। हमारा जो Masala Mushroom है वो बनकर तैयार हो गया है। हम एक हरा धनिया के साथ उसे गार्निशिंग कर लिया है। देखिए, आप एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना और पास में रखे बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हर अपलोड के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।